स्वागत है आपका एक बार फिर से। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Novel Drug Delivery System की यूनिट नंबर फोर, और इसमें हम देखने वाले हैं Targeted Drug Delivery System. तो इससे पहले आपने जितने भी यूनिट देखी हैं तो सब में हमने जो अलग अलग तरह के ड्रग डिलीवरी सिस्टम पढ़े थे, तो यहाँ पे सेम उन्हीं की तरह यहाँ पे एक और हमारा ड्रग डिलीवरी सिस्टम है जिसे हम बोलते हैं Targeted Drug Delivery System, और शॉर्ट में इसे बोलते हैं TDDS। ठीक है, तो यहाँ पे हम सारी चीज़ें समझेंगे, Targeted Drug Delivery System होता क्या है, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, इसकी अप्रोचेस क्या है, है ना। और इसमें और भी कुछ हमारे इंपॉर्टेंट इसमें शॉर्ट नोट आ जाते हैं, जैसे हमारे नैनो पार्टिकल्स हो गए, इसके अलावा हमारे मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज, इसके अलावा हमारे लाइपोसोम्स हो गए, नियोसोम्स हो गए। ठीक है, तो ये सारी की सारी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इन सभी को हम डिस्कस करेंगे। तो आज के लेक्चर में हम आधी चीज़ देखेंगे जिसमें हम देखेंगे कि Targeted Drug Delivery System होता क्या है, इसका बेसिक जो इंट्रोडक्शन है उसे हम देखेंगे, साथ में इसका कॉन्सेप्ट क्या है, इसके अप्रोचेस क्या है, उन सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, और बाकी का जो बचा हुआ पार्ट है उसे हम अगले लेक्चर में कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से और समझते हैं कि Targeted Drug Delivery System होता क्या है। तो चलिए इसे हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं, तो आपको जो है बहुत आसान तरीके से समझ में आ जाएगी कि टारगेट का मतलब क्या होता है। तो टारगेट का मतलब तो आप जानते ही होंगे कि लक्ष्य होता है। ठीक है, तो कोई एक तीर कमान लेके जब आप चलाओगे तो सीधा लक्ष्य पे पड़ना चाहिए, एक टारगेट हम सेट कर देते हैं। उसी तरह से यहाँ पे जो हमारा ड्रग है वो सीधा लक्ष्य पे जाके पड़ना चाहिए, इधर उधर जाके वो अपना असर ना दिखाए। तो सिंपल सा मतलब होता है कि Targeted Drug Delivery System में कि जो वो ड्रग हम यूज कर रहे हैं तो वो किसी एक पर्टिकुलर टारगेट पे जाके जो हिट करे, वहाँ पे जाके अपना एक्शन शो करे, वहाँ पे जाके अपना असर दिखाए। तो इसको हम ऐसे समझ लेते हैं जैसे ये हमारी बॉडी के अलग अलग ऑर्गन्स हैं। तो अभी मैं आपको जस्ट ऐसे ही बता रहा हूँ, ठीक है, तो सिंपल आप रफ लैंग्वेज में समझ लेना। तो मान लीजिए ये हमारा स्टमक है, ठीक है, ये हमारा, इसके बाद हमारी किडनी आ गई, फिर हमारा लिवर आ गया, ठीक। तो इस तरह से यहाँ पे हमारे अलग अलग ऑर्गन होते हैं। ये क्या है, सेल्स से मिलके बने होते हैं ये सारे के सारे ऑर्गन्स, ठीक है, काफ़ी सारे सेल्स होते हैं इसके अंदर, और सेल से मिलके क्या है टिश्यू बनते हैं, टिश्यू से मिलके क्या ऑर्गन बनता है। तो सेल क्या है हमारी सबसे छोटी यूनिट होती है। तो इस तरह से हमारे जो अलग अलग ऑर्गन्स हैं, है ना, और यहाँ पे हमारा और भी अच्छी चीज़ आ गई, जैसे ये ब्रेन आ गया हमारा। तो मान लीजिए कि ये हमारा ड्रग है सिंपल सा, ठीक है, हम चाहते हैं कि ये जो ड्रग है हमारा वो क्या करे कि सीधा जो हमारा लिवर है ना, लिवर की हमारी ये वाली जो सेल है इस पर जाके हिट करे, सीधा यहीं पे जाके एक्शन दिखाए, बाकी ये जितने भी ऑर्गन हैं उन पे इसका कोई असर ना हो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि इस ड्रग को इस तरीके से हम डिजाइन करेंगे, इस तरीके से हम इसे बनाएंगे इस ड्रग को कि ये क्या करेगा, सीधे हम चाहेंगे कि इस वाली सेल पे जाके, इस वाले ऑर्गन की इस वाली सेल पे जाके ये सीधा हिट करे वहाँ पे जाके, ठीक है। तो ये सीधा क्या करेगा कि यहीं पे जाके हिट करेगा, यहीं पे जाके अपना एक्शन दिखाएगा। बाकी जो अलग अलग हमारे टिश्यू हैं, अलग अलग ऑर्गन्स हैं हमारे, अलग अलग हमारी सेल्स हैं, तो वहाँ पे अपना कोई असर नहीं दिखाएगा, सीधे हम चाहेंगे वहीं पे जाके अपना असर दिखाएगा।
तो ये होता है हमारा Targeted Drug Delivery System. हम चाहते हैं कि हमारा सीधे जाके हमारी किडनी पे असर दिखाए, ठीक है। तो, तो हम इसे इस तरीके से डिजाइन करेंगे कि ये क्या करेगा, हमारी सीधी किडनी पे जाके असर करेगा, ना कि किसी और ऑर्गन पे जाके उसका जो पार्ट है वो वेस्ट होगा। तो इसी को हम बोलते हैं Targeted Drug Delivery System कि एक जो है टारगेटेड वे में हम क्या है उसे यूज करते हैं, ठीक है। हम चाहते हैं कि हमारी किडनी पे असर करे, हम चाहते हैं कि वो हमारे लंग्स पे असर करे, तो किसी एक पर्टिकुलर ऑर्गन के लिए हम उसे बना सकते हैं उस ड्रग को कि वो केवल उसी ऑर्गन पे जाके असर करेगा। किसी हम टिश्यू के लिए बना सकते हैं कि टिश्यू के टिश्यू से मिलकर क्या ऑर्गन बनता है, तो एक छोटी यूनिट होगी। तो हम चाहें तो हम क्या कर सकते हैं कि ड्रग को इस तरीके से हम डिजाइन कर सकते हैं कि वो सीधे टिश्यू पे जाके, हम चाहते हैं कि किसी एक टिश्यू पे जाके वो अपना असर दिखाए, तो वो वहीं पे जाके असर दिखाएगा। इसके अलावा हम चाहें तो किसी एक सेल पे जाके वो क्या अपना एक सेल पे जाके वहाँ पे अपना असर दिखा सकता है। और इसके अलावा हम चाहते हैं कि सेल के अंदर जाके वो अपना इंटरसेलुलर जो अपना असर दिखाए, तो इस तरीके से भी हम क्या है इस ड्रग को जो है डिजाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली क्या है, हम जो एक टारगेटेड वे में क्या है इस ड्रग को यूज कर रहे हैं और इस तरीके से हम इसे डिजाइन कर रहे हैं कि ये क्या है एक पर्टिकुलर जो है साइट ऑफ एक्शन पे जाके ही अपना एक्शन दिखाएगा, ठीक है। तो ये होता है हमारा Targeted Drug Delivery System. तो I hope आपको जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे ये जो ड्रग होता है ना हमारा, तो ड्रग के लिए हम क्या करते हैं कि ये ड्रग वहाँ पे पहुँचेगा कैसे, एक पर्टिकुलर साइट पे जाके वो पहुँचेगा कैसे। हम चाहते हैं कि लिवर की इस सेल पे जाके असर दिखाए, वो काफ़ी लाखों करोड़ों सेल से मिलके हमारा एक ऑर्गन बनता है, तो हम कैसे सेट करेंगे कि वो हमारा एक ही सेल पे जाके अपना असर दिखाए। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि जो ड्रग होता है उसमें हम एक कैरियर को अटैच करते हैं, ठीक है। कैरियर हमारा क्या काम करता है कि इस ड्रग को लेके जाता है और वहाँ पे जाके ड्रग को जाके रिलीज कर देता है। तो कैरियर इसमें बहुत ही जो इंपॉर्टेंट भूमिका होता है वो निभाता है यहाँ पे। तो कैरियर का यूज हम करते हैं ताकि वो ड्रग को लेके और उस साइट ऑफ एक्शन पे जाके रिलीज कर दे, ठीक है। तो हमारा कैरियर का ये काम रहता है। तो बेसिकली इसमें कुछ ही कंपोनेंट्स का यूज किया जाता है, बहुत ज़्यादा अलग अलग तरह के जो है कंपोनेंट इसमें यूज नहीं किए जाते हैं। बेसिकली एक हमारा टारगेट होता है जहाँ पे जो ड्रग है अपना असर दिखाएगा, दूसरा हमारा ड्रग होता है मेन ड्रग जो अपना असर दिखाएगा, और तीसरा हमारा कैरियर होता है, ठीक है। तो कैरियर क्या करता है कि ड्रग को ले जाने का काम करता है, ठीक है, और ले जाके वहाँ पे जाके उसे रिलीज कर देता है। तो I hope आपको जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आपको समझ में आ गए होंगे। तो ये इसका इंट्रोडक्शन है, ये इसकी पहली जो आपको लाइन दिख रही है, पहला जो पैराग्राफ है, ये हमारा बेसिक इसकी डेफिनेशन होगी। अगर आपसे पूछी जाती है एग्जाम में कि what is TDDS, ठीक है, तो आप ये वाली डेफिनेशन लिख सकते हो। और ये इसके कुछ इंट्रोडक्शन के कुछ पॉइंट्स हो गए जिन्हें आप चाहो तो आप रीड कर लेना और एग्जाम में जो आप लिख सकते हो, ठीक है। तो बेसिक जो इंट्रोडक्शन है वो मैंने आपको समझा दिया है, सेम चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है, आपको जस्ट रीड करनी है, सब कुछ समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि रीजंस फॉर ड्रग टारगेटिंग, कि हम करते ही क्यों हैं, क्या कारण होते हैं कि हम जो एक Targeted Drug Delivery System जो हम करवाते हैं किसी ड्रग से, तो इसके रीजंस क्या हैं उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं थोड़े से। तो एक तो क्या है, कुछ हमारे ड्रग्स ऐसे होते हैं जो अनस्टेबल होते हैं। अगर हम क्या है उन्हें मुंह के थ्रू खाते हैं तो वो हमारे जीआईटी में जाएंगे, वहाँ पे जाके वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, ठीक है, या फिर उनका जो असर होता है वो कम हो जाता है और वो क्या अनस्टेबल हो जाते हैं। तो एक तो ये रीजन रहता है। दूसरा रहता है लो एब्जॉर्प्शन। कुछ ड्रग हमारे क्या है एब्जॉर्प्शन उनका बहुत ही बेकार होता है, जब हम उसे खाते हैं तो वो एब्जॉर्ब अच्छे तरीके से नहीं हो पाता है और उसका जो पूरा असर है वो बॉडी को हमारे नहीं मिल पाता है। कुछ हमारे ऐसे ड्रग्स होते हैं जिनका हाफ लाइफ होता है वो काफ़ी शॉर्ट होता है, वो क्या है जल्दी से आके अपना असर दिखा देते हैं, ज़्यादा लंबे समय तक बॉडी में टिकते नहीं हैं। तो ऐसे ड्रग्स को भी क्या है इस तरीके से यूज किया जा सकता है। और नेक्स्ट हम बात करते हैं कि लार्ज वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, कि ड्रग हमारा जाता है, जैसे ही वो बॉडी के अंदर जाएगा तो बॉडी हमारी बहुत बड़ी है, तो वो क्या है जैसे ही सिस्टमिक सर्कुलेशन में ड्रग पहुंचता है तो वहाँ पे क्या होता है कि उसे अलग अलग बहुत सारे वहाँ पे रिसेप्टर होते हैं, बहुत सारे अलग अलग सेल्स होती हैं, टिश्यूज होते हैं और दुनिया भर के काफ़ी सारे अलग अलग चीज़ें होती हैं। तो जो ड्रग होता है वो हमारा क्या है बट जाता है, डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है अलग अलग जगह पे, ठीक है। तो क्या है जो मेन जो साइट होती है वहाँ पे उसका जो असर है वो कम होता है, क्योंकि जो ज़्यादातर जो ड्रग है वो हमारा इधर उधर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और जो है ख़राब हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं लो स्पेसिफिसिटी, ठीक है। तो क्या है स्पेसिफिक साइट पे ही जाके वो क्या है कभी कभार बाइंड नहीं करता है, किसी पर्टिकुलर रिसेप्टर पे जाके वो बाइंड नहीं कर पाता है। कोई ड्रग हमारे ऐसे भी होते हैं, तो इसलिए भी हम इस तरीके को यूज करते हैं। इसके अलावा कुछ हमारे ड्रग्स ऐसे होते हैं इनका जो थेरेप्यूटिक इंडेक्स होता है वो काफ़ी लो होता है, तो इस तरह के ड्रग्स को भी जो है टारगेटेड वे में हम यूज कर सकते हैं। तो ये कुछ रीजन्स होते हैं, कुछ कारण होते हैं जिसके लिए हम क्या करते हैं target drug delivery system use करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं अप्रोचेस की, किसकी अप्रोच क्या क्या है। तो सबसे पहली अप्रोच की हम बात करें तो जो ड्रग होता है हमारा, तो उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है इसको हम कंट्रोल करते हैं, ठीक है, एक कैरियर सिस्टम के द्वारा कि जो ड्रग होता है उसके साथ हम एक कैरियर अटैच कर देते हैं, जो क्या करता है कि ड्रग के जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसको कंट्रोल करता है और उसे क्या है जगह जगह पे डिस्ट्रीब्यूट होने की बजाय एक पर्टिकुलर साइट पे ले जाकर उसे रिलीज करता है, ठीक है। तो एक तो क्या है डिस्ट्रीब्यूशन को कंट्रोल करना है, पहली हमारी अप्रोच हो गई। दूसरी हम बात करते हैं altering the structure of the drug at molecular level. तो इस तरीके से जो टारगेट ड्रग डिलीवरी सिस्टम होता है, तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं कि जो ड्रग होता है तो उसका जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर होता है तो उसको भी हम चेंज करके उसे मॉडिफिकेशन उसमें कर सकते हैं, जिससे क्या है वो पर्टिकुलर साइट पे जाके अपना असर दिखाएगा। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं कि जो एक कंट्रोल्ड वे में हम क्या ड्रग को दे सकते हैं, ठीक है, और जो हम चाहते हैं कि जो हम डिजायरेबल जो रिजल्ट्स चाहते हैं, ठीक है, तो वो हमें सारे के सारे उससे मिल जाते हैं, ठीक है, एक कंट्रोल वे में जब हम ड्रग को यूज करते हैं। तो ये कुछ इसकी अप्रोचेस होती हैं, दो तीन पॉइंट हैं, तो इनको आप याद कर लेना। नेक्स्ट हम प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं, Targeted Drug Delivery System की क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। तो सबसे पहले non toxic, biocompatible and physicochemical stable in vivo and in vitro, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये नॉन टॉक्सिक होते हैं, दूसरा ये बायो कॉम्पेटेबल होते हैं, कॉम्पेटेबल रहते हैं बॉडी के साथ। और नेक्स्ट हम बात करें फिजिको केमिकल जो स्टेबिलिटी रहती है तो वो इन वीवो या फिर इन विट्रो दोनों में क्या है स्टेबल रहते हैं।
इसके अलावा restrict drug distribution to targeted cells and tissues और ऑर्गन्स और should have uniform capillary distribution. तो इसके अलावा जैसे क्या है बॉडी में जब भी ड्रग जाता है हमारा तो वहाँ पे काफ़ी सारे रिसेप्टर होते हैं, ठीक है। तो जैसे क्या है हम ड्रग को चाहते हैं कि वो हमारे एक रिसेप्टर पे जाके बाइंड करे, ये सोच के हम कोई भी टैबलेट या कोई भी ड्रग हम खा लेते हैं। तो वो क्या होता है, जो पर्टिकुलर जो हमारा रिसेप्टर है वहाँ पे जाके तो वो बाइंड करता ही है, लेकिन इसके अलावा भी वहाँ पे काफ़ी सारे रिसेप्टर होते हैं तो वो उनके साथ भी जाके क्या है बाइंड कर जाता है, जिसे हम बोलते हैं साइड इफेक्ट, ठीक है। कि जो इफेक्ट ड्रग को दिखाना चाहिए वो तो दिखा ही रहा है, उसके साथ साथ क्या है वो क्या है जो अदर जो रिसेप्टर है उनके साथ भी थोड़ा थोड़ा वो डिस्ट्रीब्यूट होकर बाइंड हो गया है, तो इसकी वजह से वो क्या है कोई साइड इफेक्ट भी दिखाता है। तो ये जो दिक्कत होती है तो इसको हम दूर कर सकते हैं, एक तो कि वो क्या है पर्टिकुलर रिसेप्टर से जाके बाइंड करेगा, बाकी वो किसी भी रिसेप्टर के साथ बाइंड जो है नहीं करेगा। और या फिर क्या है टारगेटेड जो सेल्स रहती हैं वहीं पे जाके वो असर दिखाएगा, या टारगेटेड टिश्यू रहते हैं उसी पे जाके वो असर दिखाएगा, या किसी ऑर्गन पे जाके असर दिखाएगा। तो इसमें क्या देख रहे हैं हम कि जो ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन होता है तो उसको भी ये रिस्ट्रिक्ट करता है, ये जो तरीका होता है हमारा Targeted Drug Delivery System का। इसके अलावा controllable and predictable rate of drug release, तो एक तो हम कंट्रोल्ड वे में और एक प्रेडिक्ट करके हम जो है ड्रग का रिलीज जो हम वहाँ पे कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट हम बात करें तो minimal drug leakage during transit, ठीक है। तो जब भी हम ड्रग को इनहेल करते हैं तो ये लीकेज रहता है, ठीक है, जैसे एनकैप्सुलेशन हम कर देते हैं, ठीक है, तो जो लीकेज रहता है ड्रग का तो वो भी काफ़ी मिनिमल रहता है। और इसमें जो हम कैरियर यूज करते हैं तो एक तो बायोडिग्रेडेबल होता है कि बॉडी के अंदर जाके वो ऑटोमेटिक डिग्रेड हो जाता है और ड्रग अपना असर दिखा देता है। जैसे वो अपना असर दिखा देता है तो, तो ऑटोमेटिक वो क्या है डिग्रेड हो जाता है और एलिमिनेट हो जाता है बॉडी से, ठीक है, और कोई भी प्रॉब्लम जो क्रिएट नहीं करता है। इसके अलावा लास्ट पॉइंट की हम बात करें, its preparation should be easy और reasonably simple, reproductive and cost effective, ठीक है। तो ये जो तरीका रहता है Targeted Drug Delivery System, तो एक तो क्या है आसान रहता है, ठीक है, और सिंपल भी रहता है। इसके अलावा क्या है रिप्रोडक्टिव एंड कॉस्ट इफेक्टिव भी रहता है। तो ये इसके कुछ प्रॉपर्टीज होंगी और ये आपको जो है याद रखनी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं component of targeted drug delivery. तो कंपोनेंट कौन कौन से होते हैं, ठीक है। तो जब भी हम इस सिस्टम को बनाते हैं तो कौन कौन सी चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ती है, तो बेसिकली सिंपली दो तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, इसमें बहुत ज़्यादा हमें तामझाम की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हालांकि सिलेबस में भी क्या है बेसिक चीज़ें बतानी है आपको, बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं बताना है। तो सबसे पहले तो हमें टारगेट की ज़रूरत पड़ती है, तो कोई पर्टिकुलर ऑर्गन पे जहाँ पे हमें असर दिखवाना है, या फिर सेल पे, या फिर कोई ग्रुप ऑफ सेल्स है यानी टिश्यूज वगैरह पे हमें असर जो हम दिखवाना चाहते हैं ड्रग से, तो क्या एक तो हमें टारगेट पहले हमें चाहिए होगा कि कहाँ पे जाके ड्रग को असर दिखाना है। दूसरा हमें कैरियर और मार्कर, ठीक है, तो हमें कैरियर की ज़रूरत पड़ती है जो क्या करेगा कि जो हमारा मेन ड्रग है उसको लेके जाएगा और पर्टिकुलर किसी साइट पे जाके उसे रिलीज कर देगा और वो ड्रग वहाँ पे जो है असर दिखा देगा, ठीक है। तो जो है कैरियर यूज किया जाता है कि वो लेके जाता है ड्रग को और पर्टिकुलर साइट पे, टिश्यू पे, सेल पे या ऑर्गन पे जाके अपना असर दिखा देता है।
और तीसरा जो होता है वो हमें मेन ड्रग की ज़रूरत पड़ती है, जो ड्रग है हमारा जो कैरियर के साथ जुड़ के और मेन साइट ऑफ एक्शन पे पहुंचेगा। तो ये बेसिकली दो तीन कंपोनेंट की हमें ज़रूरत होती है और बस ये इतना ही आपको जो है देखना है, ज़्यादा आपको डिटेल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रॉपर्टीज इन्फ्लुएंसिंग ड्रग टारगेटिंग, ठीक है। तो ऐसी कौन कौन सी प्रॉपर्टीज हैं जो ड्रग टारगेटिंग को जो है अफेक्ट कर सकती हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को हम देख लेते हैं। तो छोटे छोटे पॉइंट्स हैं तो बहुत आसान तरीके से समझ में आ जाएंगे। तो पहला हमारा ड्रग होता है, तो ड्रग का कंसंट्रेशन या फिर पर्टिकुलर जो लोकेशन है या फिर जो ड्रग का जो डिस्ट्रीब्यूशन है तो वो जो है इन्फ्लुएंस कर सकता है हमारे ड्रग टारगेटिंग को। इसके अलावा ड्रग का मॉलिक्यूलर वेट, ठीक है, physiochemical properties of drug carrier interaction, तो जो ड्रग है और कैरियर है वो क्या आपस में इंटरेक्शन हो सकता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें क्या है जो अफेक्ट कर सकती हैं, इन्फ्लुएंस कर सकती हैं ड्रग टारगेटिंग को। नेक्स्ट कैरियर की हम बात करें तो कैरियर का जो टाइप है या फिर उसका अमाउंट ऑफ एक्सिपिएंट जो यूज़ किए जा रहे हैं उसमें, या फिर उसकी सरफेस कैरेक्टरिस्टिक या साइज, इसके अलावा उसकी जो डेंसिटी है, तो ये सारी की सारी जो चीज़ें होती हैं तो कैरियर के अंदर ये सारी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं तो वो क्या अफेक्ट कर सकती हैं, ठीक है, जो ड्रग टारगेटिंग रहती है। इसके अलावा जो इन वीवो जो हमारा एनवायरनमेंट रहता है, जैसे pH, polarity, ionic strength, surface tension, viscosity, temperature, enzyme, electric field, तो ये क्या है इन वीवो एनवायरनमेंट रहता है, तो वो भी क्या अफेक्ट कर सकता है, इन्फ्लुएंस कर सकता है ड्रग टारगेटिंग को। तो ये इसके बेसिक पॉइंट्स हैं, बहुत आसान तरीके से आपके समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब ड्रग टारगेटिंग स्ट्रेटजीज, ठीक है। तो जब भी हम क्या है Targeted Drug Delivery System करवाते हैं तो उसमें हम जो जो भी फॉर्मुलेशन कुछ भी हम बनाते हैं, कोई भी ड्रग को हम डिजाइन करते हैं, तो किस स्ट्रेटेजी के हिसाब से करते हैं कि वो कैसे जाके जो अपना असर दिखाएगा किसी भी पर्टिकुलर जो ऑर्गन पे जाके, किसी भी सेल पे जाके या टिश्यू पे जाके, तो कौन सी स्ट्रेटेजी उसमें फॉलो की जाती है, तो उनके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो एक तो हमारी पैसिव टारगेटिंग रहती है, एक्टिव टारगेटिंग रहती है, कॉम्बिनेशन टारगेटिंग रहती है, डबल टारगेटिंग रहती है, डुअल टारगेटिंग रहती है और इनवर्स टारगेटिंग रहती है। बेसिकली छः तरीके की स्ट्रेटेजी जो है फॉलो की जाती है Targeted Drug Delivery System में। तो एक एक करके हम सभी को देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पैसिव टारगेटिंग की। तो बेसिकली ये जो पैसिव टारगेटिंग रहता है तो इसमें जो कैरियर रहता है तो उसका इंपॉर्टेंट रोल रहता है, क्योंकि एक कैरियर ही है जो हमारे ड्रग को ले जाके और पर्टिकुलर साइट पे जाके रिलीज करता है। तो कैरियर का इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल रहता है और जितनी भी हमारी जो स्ट्रेटेजी रहती है तो उसमें कैरियर को ही हम जो मॉडिफिकेशन करते हैं या कैरियर के हिसाब से क्या है ड्रग डिलीवरी होती है। तो पैसिव टारगेटिंग की हम बात करें तो जो हमारा सिस्टमिक सर्कुलेशन रहता है, जिसमें क्या है ड्रग हमारा मेन साइड तक पहुंचता है, तो ये सिस्टमिक सर्कुलेशन रहता है, तो उसमें हमारा एक पाथ रहता है जिसे हम बोलते हैं रेटिकुलो एंडोथीलियल सिस्टम, जिसे हम आर ई एस भी बोलते हैं। तो ये एक पाथ होता है हमारा। तो पैसिव टारगेटिंग में जो हमारा कैरियर रहता है तो वो क्या करता है कि रेटिकुलो एंडोथीलियल जो सिस्टम आर ई एस जो पाथ रहता है उसको फॉलो करता है, उसके साथ वो क्या है जाता है, ठीक है, उसको फॉलो करते हुए, उस पाथ को फॉलो करते हुए जो मेन हमारी जो टारगेट साइड रहती है तो वहाँ पे जाके पहुँचता है और ड्रग को जो है रिलीज कर देता है। तो उसमें ये जो वर्ड है रेटिकुलो एंडोथीलियल सिस्टम, ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि इसी पाथ को फॉलो करते हुए वो क्या है हमारा मेन साइट ऑफ एक्शन तक ड्रग को लेके जाता है जो कैरियर रहता है।
बेसिकली जो कैरियर इसमें यूज किए जाते हैं पैसिव टारगेटिंग में, तो वो कॉलोइडल यूज किए जाते हैं, कॉलोइड्स यूज किए जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको जो ध्यान रखनी है। तो ये तो हमारी होगी पैसिव टारगेटिंग। नेक्स्ट हमारी आती है इन्वर्स टारगेटिंग। तो इन्वर्स का मतलब होता है कैसे, आप बिल्कुल उल्टा समझ लीजिए पैसिव टारगेटिंग का, ठीक है। तो इसमें जो है, तो पैसिव में तो क्या है, रेटिकुलो एंडोथेलियल सिस्टम को जो है फॉलो कर रहा था, यानी इस पाथ को फॉलो कर रहा था हमारा जो कैरियर था। लेकिन जो इन्वर्स टारगेटिंग रहती है तो इसमें ये क्या है, इस पाथ को जो है फॉलो नहीं करता है, रेटिकुलो एंडोथेलियल सिस्टम को जो है ये फॉलो नहीं करता है। तो इसमें जो हम कैरियर्स का यूज करते हैं, ठीक है, तो जैसे कि एग्जांपल यहाँ पे दिया है कि macro molecules like dextran sulphate. Macro molecules का मतलब रहता है कि जो मॉलिक्यूल का साइज रहता है, जो कैरियर का जो साइज रहता है वो थोड़ा सा बड़ा रहता है, ठीक है। और इसमें हम एक एग्जाम्पल भी देख रहे हैं डेक्सट्रिन सल्फेट, ठीक है, तो इसका एक एग्जाम्पल हो गया। तो इसमें क्या है, थोड़ा जो बड़े साइज़ का क्या है इसमें कैरियर को लिया जाता है, और ये कैरियर क्या करता है कि जो कि जो हमारा रेटिकुलो एंडोथेलियल जो सिस्टम रहता है तो उसको ये क्या करता है, उसे सप्रेस कर देता है, उस पाथ को ये सप्रेस कर देता है, और फिर जो हमारे मेन साइट ऑफ एक्शन तक ये पहुंचता है, ठीक है। तो जैसे अलग अलग स्ट्रेटेजी की हम बात करें कि जब ये इस पाथ को फॉलो नहीं करता है, रेटिकुलो एंडोथेलियल सिस्टम को ये फॉलो नहीं करता है, उसे सप्रेस कर देता है, तो फिर ये पहुंचता कैसे है, कौन सी स्ट्रेटेजी को ये फॉलो करता है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि जो हमारा जो कैरियर रहता है तो उसमें हम कुछ मॉडिफिकेशंस कर देते हैं, ठीक है। या तो हम क्या है उसके साइज और सरफेस को चेंज कर देते हैं कैरियर के, या उसके कंपोजिशन को चेंज कर देते हैं, या सरफेस रिजिडिटी कुछ जो है चेंज कर देते हैं, और या फिर हम क्या है हाइड्रोफिलिसिटी जो करेक्टरिस्टिक्स रहती हैं तो उसको हम चेंज कर देते हैं, ठीक है, ताकि जो डिजायर्ड जो इफेक्ट रहते हैं तो वो क्या है ड्रग अपना दिखा पाए। तो उस सिस्टम को जो फॉलो करते हुए, यानी ये जो इतनी सारी स्ट्रेटेजी इसमें दी गई हैं, तो हम क्या करते हैं कि कैरियर को जो मॉडिफाई कर देते हैं तो वो क्या करता है कि सप्रेस कर देता है आर ई एस पाथ को, और फिर क्या है जो मेन साइट ऑफ एक्शन तक पहुंच जाता है। तो ये चीज़ इसमें आपको ध्यान रखनी है। कुछ ही बेसिक से पॉइंट्स हैं तो वो आपको बस ध्यान रखने हैं। इसमें भी बेसिकली क्या है कॉलोइडल कैरियर्स का यूज किया जाता है इन्वर्स टारगेटिंग में। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्टिव टारगेटिंग में। तो एक्टिव टारगेटिंग में जो कैरियर्स रहते हैं उसको हम मॉडिफिकेशन कर देते हैं, उसमें भी हम मॉडिफिकेशन करते हैं, ठीक है। और मॉडिफिकेशन करने के बाद जो ड्रग रहता है तो ड्रग को क्या है वो एक पर्टिकुलर जो हम डिजायर्ड जो साइट चाहते हैं तो, तो वहाँ पे जाके ये जो कैरियर होते हैं वो ड्रग को रिलीज कर देते हैं। तो बेसिकली जो हमारी एक्टिव टारगेटिंग रहती है तो इसमें तीन टाइप की इसमें टारगेटिंग रहती है, यानी तीन तरीके से अलग अलग लेवल पे जो है टारगेट कर सकता है, ठीक है, अलग अलग जगह पे जाके। तो जैसे हमारा पहला रहता है first order targeting. First order targeting में जो हमारा कैरियर रहता है वो ड्रग को जो है किसी एक पर्टिकुलर ऑर्गन पे जाके उसे रिलीज करवा सकता है। दूसरा हमारा रहता है सेकंड ऑर्डर टारगेटिंग, जिसमें क्या है किसी सेल को हम अगर टारगेट करना चाहते हैं कि हमारा जो ड्रग है वो एक पर्टिकुलर सेल पे जाके असर दिखाए, तो ऐसा भी क्या है जो कैरियर रहता है तो वो ये काम भी कर सकता है, किसी सेल पे जाके ड्रग को रिलीज करवा सकता है। नेक्स्ट हमारा आता है थर्ड ऑर्डर टारगेटिंग, जिसमें क्या है इंटरसेलुलर, ठीक है, कि जो हमारे सेल के अंदर जाके अगर हमारा जो ड्रग है वो असर दिखाए किसी पर्टिकुलर सेल के अंदर जाके, तो ये जो कैरियर रहता है तो वो क्या कर सकता है, किसी सेल के अंदर ले जाके ड्रग को जो है रिलीज कर सकता है। तो एक्टिव टारगेटिंग में जो हमारा जो कैरियर रहता है तो वो काफ़ी ज़्यादा मॉडिफाइड रहता है, ठीक है, जो किसी भी ड्रग को जो है जहाँ हम चाहें डिजायर्ड जो हमारे साइट ऑफ एक्शन है वहाँ पे जाकर उसे रिलीज करवा सकते हैं। तो तीन टाइप की इसमें जो है Targeted Drug Delivery रहती है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑर्डर हो गई, सेकंड हो गई और थर्ड ऑर्डर। नेक्स्ट हम बात करते हैं डुअल टारगेटिंग की, ठीक है। तो डुअल टारगेटिंग में बेसिकली आपको एक चीज़ याद रखनी है कि जो इसमें जो कैरियर रहता है, हमने जितने भी पहले जो तीन तरीके पढ़ लिए तो तीनों में क्या है, कैरियर का एक ही काम रहता है कि वो ड्रग को ले जाके रिलीज कर देता है एक साइड पे ले जाके, जिस पे हम चाहते हैं कि वहाँ जाके ड्रग रिलीज हो जाए, तो वहाँ पे जाके ड्रग को क्या है वो रिलीज कर देता है। फिर जो हमारा कैरियर होता है तो वो क्या है डिग्रेड हो जाता है और बॉडी से जो है एलिमिनेट हो जाता है। तो ये तो हमने तीन तरीके पढ़े थे, तो उसमें हमारे कैरियर का यही फंक्शन रहता है, बेसिक फंक्शन। लेकिन जो डुअल टारगेटिंग रहता है तो इसमें जो कैरियर रहता है तो कैरियर केवल ड्रग को ले जाने का काम नहीं करता है, कैरियर के अंदर भी क्या है थेरेप्यूटिक प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। तो किसी भी ड्रग को वो लेके तो जाएगा ही, लेकिन कैरियर के अंदर भी क्या है कुछ हमारी थेरेप्यूटिक प्रॉपर्टी रहेंगी और इसकी वजह से जो हमारा जो मेन ड्रग होगा तो उसकी जो थेरेप्यूटिक प्रॉपर्टी होंगी तो उसको ये एनहेंस कर देगा, ठीक है। तो कैरियर की भी हमारी क्या है प्रॉपर्टी होंगी उसके अंदर थेरेप्यूटिक, और ड्रग के अंदर भी हमारी थेरेप्यूटिक प्रॉपर्टी होंगी, तो जो असर है ड्रग का वो थोड़ा सा वहाँ पे जाके ज़्यादा होगा, यानी एनहेंस हो जाएगा। तो ये रहता है हमारा डुअल टारगेटिंग। नेक्स्ट हमारा कॉम्बिनेशन टारगेटिंग आता है, ठीक। तो कॉम्बिनेशन टारगेटिंग में हम क्या है कैरियर्स का यूज करते हैं, पॉलीमर्स का भी यूज करते हैं, और इसके अलावा हम क्या है होमिंग डिवाइस, ठीक है। होमिंग डिवाइस बेसिकली क्या करती है कि जो Targeted Drug Delivery System रहता है तो टारगेट डिलीवरी के लिए हेल्प करती है, ठीक है। तो ये हमारी होमिंग डिवाइस होती है और बेसिकली इसमें काफ़ी सारी चीज़ों का यूज किया जाता है, कैरियर्स का भी, पॉलीमर्स का भी, होमिंग डिवाइस का भी, इसलिए क्या ऐसे कॉम्बिनेशन टारगेटिंग बोलते हैं। तो ये होगी हमारी बेसिकली हमने जितने भी तरीके थे वो सारे के सारे पढ़ लिए हैं। नेक्स्ट हम अप्रोचेस की अदर जो अप्रोचेस हैं उसकी भी हम बात कर लेते हैं, ठीक है। तो एक हमारी मैग्नेटिकली मॉड्यूलेटिंग ड्रग टारगेटिंग रहती है, दूसरी हमारी प्रो ड्रग टारगेटिंग, इसके अलावा monoclonal antibodies based drug targeting, ठीक है। तो ये हमारी तीन अदर अप्रोचेस रहती हैं, तीनों के बारे में थोड़ा थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है इसमें। तो सबसे पहले हमारा मॉड्यूलेटिंग, तो सबसे पहले हमारा मैग्नेटिकली मॉड्यूलेटिंग ड्रग टारगेटिंग आता है। तो इसमें जो रहता है हमारा जो कैरियर रहता है वो मैग्नेटिक ड्रग कैरियर रहता है, ठीक है। तो वो क्या हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में चला जाता है, उसके बाद वो टिश्यू को टारगेट कर सकता है या फिर किसी पर्टिकुलर ऑर्गन जैसे लिवर, स्प्लीन या फिर बोन मैरो, ठीक है, तो उसको भी जाके ये क्या है टारगेट करता है। तो ये हो गया हमारा मैग्नेटिकली मॉड्यूलेटिंग ड्रग टारगेटिंग। दूसरा हमारा प्रोड्रग आता है, तो, तो इसमें हम ड्रग को क्या है प्रोड्रग की फॉर्म में जो है डिजाइन करते हैं। तीसरा हमारा मोनोक्लोनल एंटीबॉडी रहता है। तो ये जो दो तरीके हैं इनके बारे में हम और डिटेल बाद में डिस्कशन करेंगे, लेकिन फिलहाल इंट्रोडक्शन में मैंने आपको तीन जो अदर अप्रोचेस हैं वो आपको मैंने बता दिए, बाद में इन्हें हम और डिस्कस करेंगे आगे जाके जब हम इनके बारे में पढ़ेंगे।
नेक्स्ट हम बात करते हैं कुछ एडवांटेजेस की, ठीक है। तो क्या क्या एडवांटेजेस रहते हैं Targeted Drug Delivery System के। सबसे पहला रहता है कि जो ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है उसको हम बढ़ा सकते हैं, उसे एक्सटेंड कर सकते हैं, और जो बायो अवेलेबिलिटी रहती है उसको भी हम इम्प्रूव कर सकते हैं। इसके अलावा जो ड्रग डिग्रेडेशन रहता है या फिर जो ड्रग लॉस होता है उसको भी हम रिड्यूस कर सकते हैं। इसके अलावा जो एडवर्स इफेक्ट रहते हैं तो वो भी हमारे कम हो जाते हैं। डोजिंग फ्रीक्वेंसी भी हम कम कर सकते हैं क्योंकि लंबे समय तक जो है असर दिखाएगा बॉडी में जाके ड्रग। इसके अलावा जो ड्रग कंसंट्रेशन फ्लक्चुएशन होता है प्लाज्मा लेवल में जाके, तो वो उसको भी हम क्या मिनिमाइज कर सकते हैं, ज़्यादा जो ड्रग फ्लक्चुएशन है वो अंदर जाके नहीं होगा। इसके अलावा हम बात करें तो जो ड्रग यूटिलाइजेशन है और जो पेशेंट कॉम्प्लायंस है तो उसको भी हम इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो एक तो क्या है ड्रग पूरे तरीके से यूटिलाइज होगा, है ना, और दूसरा हमारा क्या है जो पेशेंट जो है दवाइयाँ बार बार खाने में हिचकिचाता है तो वो इस तो वो जो प्रॉब्लम है इससे क्या है दूर हो सकती है। इसके अलावा जो स्टेबिलिटी रहती है तो उसको भी हम इम्प्रूव कर सकते हैं। तो ये कुछ एडवांटेज हो गए Targeted Drug Delivery System के। और नेक्स्ट हम इसके डिसएडवांटेज की बात कर लेते हैं, क्योंकि एडवांटेज होते हैं तो डिसएडवांटेज भी होते ही हैं। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं डिसएडवांटेज की। तो सबसे पहला आ गया हमारा possible toxic agents and degraded products, ठीक है। तो जब हमारा जो ड्रग है वो अपना असर दिखा देता है तो उसमें से क्या है कुछ टॉक्सिक जो एजेंट्स हैं वो बच जाते हैं, जैसे कैरियर्स वगैरह हम यूज करते हैं, या फिर जो डिग्रेडेड जो प्रोडक्ट होते हैं वो वो भी हमारे क्या है बॉडी में जो है बच जाते हैं कभी कभार। इसके अलावा हम बात करें कि जो डिवाइस यूजेस रहती है तो उसके साथ क्या है डिस्कम्फर्ट जो है फील हो सकता है पेशेंट को। इसके अलावा जो फाइनल जो प्रोडक्ट होता है उसकी जो कॉस्ट रहती है वो हाई रहती है। इसके अलावा नेक्स्ट हम बात करें तो जो मैन्युफैक्चरिंग रहती है, स्टोरेज रहता है और जो एडमिनिस्ट्रेशन रहता है तो उसके लिए हमें एक स्किल की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसे ही कोई क्या है बिना किसी स्किल के जो है मैन्युफैक्चर नहीं कर सकता, उसे स्टोर नहीं कर सकता है और एडमिनिस्ट्रेशन भी वो नहीं कर सकता है। इसके अलावा जो टारगेटेड सिस्टम रहते हैं तो उसमें जो क्लियरेंस रहता है तो वो भी हमारा काफ़ी रैपिड रहता है, तो ये भी इसका एक डिसएडवांटेज होता है। तो ये हमने जो है बेसिक जो इंट्रोडक्शन है Targeted Drug Delivery System का तो वो तो हमने यहाँ पे पढ़ लिया है। बाकी इसकी जो इंपॉर्टेंट और भी चीज़ें इसमें बची हैं जो नोट्स वगैरह इसमें पूछे जाते हैं अलग अलग, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उनको हम जो अलग वीडियो में कवर करेंगे, क्योंकि इसी में अगर हम कवर करते तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती और फिर जो है आ, हम जो बोर हो जाते हैं देखते देखते, तो उसे हम अलग वीडियो में कवर कर देंगे। और जो नेक्स्ट वीडियो आएगी तो उसमें हम जो इंपॉर्टेंट इसका जो पार्ट बचा है उसको हम कवर करेंगे। तो फिलहाल तो हमने बेसिक इंट्रोडक्शन देख लिया Targeted Drug Delivery System का, बेसिक इसकी अप्रोचेस वगैरह देख ली और स्ट्रेटेजी देख ली, एडवांटेज देख लिए, डिसएडवांटेज देख लिए, कॉन्सेप्ट हमने देख लिया और अलग अलग अप्रोचेस भी हमने देख ली। तो फिलहाल जो हमारा आधा जो पोर्शन है वो हमारा ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया है। नेक्स्ट वीडियो हम जो इसका जो बचा हुआ पार्ट है उसको लेके आएंगे और उसे उसी वीडियो में फिनिश कर देंगे। तो इसी के साथ साथ हमारी ये यूनिट फिनिश हो जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.